नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एस के अग्रवाल आप सभी का ज्योतिष सुख समृद्धि उपाय में स्वागत करता हूं। साथ ही आप लोगों से मिल रहे प्रेम का दिल की गहराई से अभिनंदन करता हूं। आज हम बात करेंगे कि सूर्य का धनु राशि में गोचर तुला राशि वाले जातकों पर कैसा प्रभाव देगा। तो जिन जातकों की चंद्र राशि तुला है उनके लिए यह वीडियो खास होने वाली है। 16 दिसंबर 2023 को सूर्य वृश्चिक राशि से निकलकर धनु राशि में गोचर करेंगे। तो जिन जातकों की तुला राशि है उनके तीसरे भाव में यानी पराक्रम भाव में सूर्य का गोचर होगा। जब चंद्र राशि से सूर्य का गोचर तीसरे, छठे, दसवें व ग्यारहवें भाव में आता है तो निश्चित ही यह गोचर शुभ फल प्रदान करता है। बात आती है कि सूर्य का गोचर जब तीसरे भाव में आएगा तो रोगों से मुक्ति मिलेगी, यानी जिन जातकों को रोगों का सामना करना पड़ रहा है, बीमारी है, वह सभी निरोगी होंगे। सुख चैन प्राप्त होगा, शुभ फल प्राप्त होंगे। सज्जनों एवं उच्च राज्याधिकारियों से मेल मुलाकात होगी। संतान के संदर्भ में भी सुखद समाचार प्राप्त होगा। मित्रों से, रिश्तेदारों से धन लाभ व सम्मान प्राप्त होगा। यदि कोई कोर्ट कचहरी चल रही है तो उसमें भी निश्चित ही आपको सफलता प्राप्त होगी। आप लोगों पर मां लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त होगी, साथ ही मान प्रतिष्ठा भी आप लोग प्राप्त करेंगे। इस अवधि में यदि आप किसी नौकरी की तलाश में हैं या कोई नया व्यापार आरंभ करना चाह रहे हैं तो इस संदर्भ में भी सुखद समाचार प्राप्त होगा और व्यक्ति सबके साथ अच्छा व्यवहार करेगा, जिस कारण वह अपने पराक्रम को भी प्राप्त करेगा। कुल मिलाकर सूर्य का तीसरे भाव में गोचर तुला राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही शानदार साबित होगा। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, ऑल पर क्लिक करें ताकि सभी इंफॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ ही यदि आप घर बैठे अपनी कुंडली का संपूर्ण विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो मैंने संपर्क सूत्र दिया है, आप छोटा सा शुल्क अदा कर कर यह सुविधा घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं। अपना बहुत कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ईश्वर की असीम कृपा आप पर, आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। अब इजाजत चाहूँगा। जय श्री राम।